नमस्कार, मैं हूं केशव तिवारी और अलग अंदाज में रहती हैं खबरें हमारी। आज की बात केशव के साथ में आज हम चर्चा करेंगे भारत बंद के आयोजन पर आवारा पशुओं की धरपकड़ तथा सतना जिले की अकौना पंचायत में सचिव ने जिस तरीके से महिला सरपंच के मान सम्मान का ख्याल न रखते हुए उन्हें तौहीन करने का प्रयास किया था। तो आइए सबसे पहले चर्चा करते हैं भारत बंद की। भारत बंद का आयोजन क्यों किया गया यह पहले जानिए। सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण को लेकर एक फैसला दिया और कहा कि जिन परिवारों को आरक्षण मिल चुका है, जो संपन्न हो चुके हैं, अब उन्हें आरक्षण नहीं मिलेगा। जो लोग आज भी विपन्न हैं, जो लोग आज तक आरक्षण का लाभ नहीं उठा पाए हैं, अब उन्हें आरक्षण मिलेगा। अगर बारीकी से फैसले का अध्ययन किया जाए तो निश्चित तौर पर यह उस समाज के उन लोगों के लिए लाभ का फैसला था जिन्हें आज तक आरक्षण का लाभ नहीं मिला। लेकिन कुछ संपन्न और प्रभावशाली लोगों ने अपने समाज के लोगों को बरगलाकर इस तरीके के आंदोलन को खड़ा करने का प्रयास किया कि कोर्ट हमारा आरक्षण छीन रहा है, जबकि वास्तविकता अलग है। कोर्ट ने आरक्षण नहीं छीना है, कोर्ट ने उन लोगों को लाभ देने का प्रयास किया है जो आरक्षण से बार-बार लाभान्वित नहीं हो पा रहे हैं। और इस बात को उन व्यक्तियों को समझना चाहिए जो लोग इस आंदोलन में शामिल हुए और जिन्होंने इस बात को समझने का प्रयास नहीं किया। ज़्यादातर आंदोलन में वह लोग शामिल थे जो कम पढ़े लिखे हुए लोग थे, जिन्हें न तो कोर्ट का आदेश मालूम है और न भविष्य में आरक्षण को लेकर क्या व्यवस्था होने वाली है यह मालूम है। फिलहाल पूरे देश के अंदर इस तरीके का आयोजन किया गया, ज़्यादातर जगहों पर यह आयोजन असफल रहा। बंद का आयोजन करने वालों ने जिस तरीके का पोस्टर वायरल किया था उस तरीके से तो यह लग रहा था कि ये लोग आम आदमी का चलना फिरना, बात करना, काम करना, पढ़ना लिखना सब दूभर कर देंगे। लेकिन अधिकांश राज्यों की पुलिस की सजगता की वजह से यह आंदोलन करीब करीब असफल रहा। अगर हम सतना की बात करें तो सतना में स्कूल, कॉलेज, दुकान, hospital, railway station, bus stand, auto, वह सारी चीज़ें उसी तरीके से चलती रहीं जिस तरीके से रोज़मर्रा के दिनों में चलती रही। इस आंदोलन के समर्थक लाठी लेकर के तो घूम रहे थे, लेकिन लाठी चलाने की कोशिश इसलिए नहीं की क्योंकि इससे बड़ी-बड़ी लाठियां लेकर पुलिस वाले उनके पीछे पीछे घूम रहे थे। इन आंदोलनकारियों को इस बात का भी डर था कि हमने लाठी चलाई तो पुलिस की लाठी कितनी तेज चलेगी, इस बात का आंदोलन अंदाजा आंदोलनकारियों को था, इसलिए उन्होंने हवा में लाठी भांजने की कोशिश नहीं की। इसके पहले भी इस तरीके का आंदोलन सतना में हो चुका है और एक बार इस तरीके के आंदोलनकारी की भिड़ंत बाजार के लोगों से हो गई थी और आंदोलनकारी बुरी तरह से पीटे गए थे। इसलिए भी आंदोलनकारी ने ज़्यादा आक्रामक रुख नहीं अपनाया, क्योंकि इन आंदोलनकारियों को यह मालूम था कि पब्लिक और पुलिस दोनों मिलकर के यदि आक्रामक होने पाए तो आंदोलनकारियों का हश्र बिगड़ सकता था। इसके अलावा मध्य प्रदेश शासन ने आवारा पशुओं के विरुद्ध एक मुहिम शुरू की है जिसमें आवारा पशु सड़क पर न मिले और यदि मिल रहे हैं तो उन्हें धरपकड़ करके उन्हें एक सुरक्षित जगह पर ले जा करके छोड़ा जाए। निश्चित तौर पर यह मामला आम जनता के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि कई बार जानवरों को बचाने के चक्कर में आम आदमी स्वयं घायल हो जाता है या किसी दूसरे आदमी को घायल कर देता है। यदि इस तरीके की पहल कई दिनों तक जारी रहेगी तो यह अभियान निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश के अंदर दुर्घटनाओं में काफ़ी कुछ कमी ला देगा।
आज की बात में हम सतना जिले की अकौना सरपंच की बात भी करेंगे। Vishal Khabar ने अकौना के सरपंच की खबर को बड़ी प्रमुखता से दिखाया था और इस खबर को मीडिया के अन्य माध्यमों से भी दिखाया गया, जिसके चलते जिला पंचायत की मुख्य कार्यपालन अधिकारी ने अकौना के सचिव को नोटिस जारी कर दिया है। अब देखना यह है कि उस नोटिस पर कोई कार्यवाही होती है या आगे चलकर सिर्फ नोटिस नोटिस का खेल चलता रहेगा। सरपंच को न्याय नहीं मिल पाएगा। यदि नोटिस नोटिस का खेल नहीं हुआ तो निश्चित तौर पर सोशल मीडिया में जिस तरीके का वीडियो वायरल हुआ था उससे यह बात अपने आप पर प्रमाणित हो जाती है कि सचिव और उप सरपंच ने मिलकर सरपंच की मान मर्यादा में निश्चित तौर पर कोताही बरती और सिर्फ सरपंच की मर्यादा के विरुद्ध कार्य नहीं किया, बल्कि एक महिला के विरुद्ध भी ऐसा बर्ताव किया जो महिला के सम्मान के विरुद्ध था। मध्य प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी महिलाओं के सम्मान के लिए काफ़ी कुछ कर रही है और इतना सब कुछ होने के बाद भी यदि एक सचिव जो मध्य प्रदेश शासन का कर्मचारी है वह महिलाओं के सम्मान में और सरपंच के सम्मान में ऐसा कृत्य करे जिस कृत्य को कतई उचित नहीं कहा जा सकता। उम्मीद की जा रही है कि निश्चित तौर पर सचिव के विरुद्ध देर से ही सही, लेकिन कोई न कोई कार्रवाई तो होगी। आपको हमारी खबरें कैसी लगती हैं कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और यदि आपको हमारी खबरें अच्छी लगती हैं तो Vishal Khabar चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।